प्यारे बच्चों, जय हिंद। आज हम पढ़ेंगे Elasticity of Demand, मांग की लोच। आज हम इसमें सिलेबस में क्या क्या कवर करेंगे, ये वाला पढ़ेंगे, मांग की लोच क्या है, इसकी कीमत लोच, मांग की कीमत लोच और मांग की कीमत लोच की ये जो पांच श्रेणियां हैं इसके बारे में समझेंगे और बाद में समझेंगे कि मांग वक्र पर इन तीनों पांचों श्रेणियों को हम कैसे एक साथ समझ सकते हैं। तो आइए शुरू करते हैं। Elasticity of Demand, मांग की लोच। प्यारे बच्चों, ये माइक्रो इकोनॉमिक्स का 5.1 मैंने इसका नंबर दिया है, अर्थात ये भाग एक का पांचवा चैप्टर और ये पहला वीडियो, इसको मैं पांच वीडियो में कवर करूंगा इस टॉपिक को, Elasticity of Demand, मांग की लोच को। <clears throat> समझते हैं मांग की लोच है क्या है। अगर इसकी हम अर्थ समझें, Elasticity of Demand measures the extent extent to which quantity demanded of a commodity increase or decrease in response to increase or decrease in any of its quantitative determinants। अर्थात मांग की लोच मांग को प्रभावित करने वाले संख्यात्मक तत्वों को में वृद्धि या कमी के फलस्वरूप मांग की मात्रा में होने वाली कमी या वृद्धि के विस्तार को मापती है। अर्थात हमने मांग फलन पढ़ा था, डिमांड फंक्शन, उसमें जो मांग को प्रभावित करने वाले तत्व थे उन तत्वों में परिवर्तन के कारण मांग में जो परिवर्तन आ रहा था उसको मापने का जो एक तरह से यंत्र है वो है इलास्टिसिटी, मात्रक है ये मांग की लोच। जैसे हमने मांग के नियम में पहले पढ़ा था क्या कि मांग का नियम हमें क्या बता रहा था कि कीमत में परिवर्तन से मांग में परिवर्तन आ रहा था, उसकी डायरेक्शन हमें मिल रही थी, दिशा कि किस दिशा में कीमत बढ़ेगी तो मांग घटेगी, ये दिशा का हमें पता लग रहा था। लेकिन मांग की लोच हमें क्या बताएगी, मेजरमेंट ऑफ चेंज, कि उसकी दिशा तो ठीक है लेकिन कितना परिवर्तन आएगा। कीमत में वृद्धि से मांग घटेगी लेकिन कितनी, ये जानेंगे हम मांग की लोच से। कीमत अगर घट गई तो मांग बढ़ गई लेकिन कितनी, ये हमें बताएगी मांग की लोच। तो इससे हमें मांग की लोच क्या है, एक तरह का पैमाना है, मात्रक है, हमें जो बताता है कि कितना 10% 20% कीमत में जितना परिवर्तन आया, मांग में कितने प्रतिशत परिवर्तन आया और किस दिशा में आया, ये हमें मांग की लोच बताती है। अब हम जब बात करते हैं kinds of elasticity of demand की, मांग की जो लोच है वो कितनी तरह की होती है। सबसे पहले इसमें हम समझते हैं price elasticity of demand, मांग की कीमत लोच। दूसरा हम समझते हैं मांग की आय लोच, इनकम Elasticity of Demand. और तीसरी तरह की ये होती है क्रॉस Elasticity of Demand, मांग की आड़ी लोच। ये दोनों जो है वर्तमान के हमारे सिलेबस में अभी नहीं है +2 के, तो इन दोनों को अभी हम छोड़ देते हैं। हमें समझना है केवल price elasticity of demand, मांग की कीमत लोच क्या है, इसकी श्रेणियां क्या है, इसके बारे में इस वीडियो में हम समझेंगे। सबसे पहले आता है पहला विषय Price elasticity of demand, मांग की कीमत लोच क्या है। जब हम इसको समझते हैं तो price elasticity of demand is percentage change in demand due divided by percentage percentage change in price, अर्थात कीमत में प्रतिशत परिवर्तन के कारण मांग में कितने प्रतिशत परिवर्तन आता है। यहाँ सिर्फ एक फैक्टर हम समझ रहे हैं प्राइस, क्योंकि प्रभावित करने वाले तो बहुत से तत्व हैं, लेकिन ये वाला जो प्राइस इलास्टिसिटी है वो केवल एक फैक्टर हम प्राइस ही समझेंगे कि प्राइस में परिवर्तन से मांग में कितना परिवर्तन आया। इसका जो अगर हम फॉर्मूला अगर हम इसका देखें तो percentage change in Q divided by percentage change in price, तो ये इसका सूत्र है। ये माइनस से शुरू होता है, मतलब लॉ ऑफ डिमांड जैसे नेगेटिव है तो रिलेशन है, इसलिए हम माइनस, ये आगे जाके हमें इग्नोर करना होता है इसको, तो इसलिए इसको हम ज़्यादा ध्यान नहीं देते हैं। क्या है, percentage change in demand divided by percentage change in price, अर्थात कीमत में परिवर्तन के कारण मांग में कितने प्रतिशत परिवर्तन आया उसको मापने की को हम कहते हैं मांग की कीमत लोच। जब हम इसकी बात करते हैं degrees of price elasticity of demand, मांग की जो कीमत लोच है उसकी श्रेणियां कितनी हैं, तो मुख्यतः हम पांच के बारे में पढ़ते हैं। सबसे पहली जो श्रेणी के बारे में हम समझेंगे वो है परफेक्ट इलास्टिक, पूर्णतया लोचदार मांग। दूसरा है परफेक्ट इन इलास्टिक, पूर्णतया बेलोचदार मांग। तीसरा यूनिटरी, यूनिटरी इलास्टिक और इकाई लोचदार। चौथा मोर देन, या इसको हम ग्रेटर देन भी बोलते हैं, मोर देन यूनिटरी, इकाई से अधिक। पांचवी less than, less than unitary अर्थात इकाई से कम। तो ये पांच श्रेणियों के बारे में हम इसको डायग्राम से भी समझेंगे कि जो ये कीमत लोच क्या है ये समझा, उसकी पांच श्रेणियां, ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको हम समझेंगे। अब आती है इसकी श्रेणियां। सबसे पहले पहले वाली हम समझते हैं क्या, परफेक्ट इलास्टिक डिमांड, पूर्णतया लोचदार मांग। पूर्णतया लोचदार से क्या अभिप्राय, जिसमें प्रचलित कीमतों पर मांग जो है अनंत होती है, अर्थात very slight change in price, even unnoticeable change in price cause infinite change in demand. यहाँ पे हम समझते हैं इसको डायग्राम से, क्यू हम यहाँ पे लेते हैं एक्स एक्सिस पर, प्राइस लेते हैं वाई एक्सिस पर, तो ये हमारा मांग वक्र इसमें D D parallel to X axis होता है। जैसे इसको हम लिखते हैं फिर E D equal to infinite, ये लिखना अनिवार्य है चिन्ह। अर्थात क्या है कि कीमत जो है वो हमारी पी है, क्वांटिटी क्यू है, वेरी स्लाइट चेंज अननोटिसेबल। मान लेते हैं कैसे टॉफ़ी हम एक रुपये की लेते हैं, कोई एक दो पैसे भी उसमें वृद्धि कर रहे, एक रुपये दो पैसे की टॉफ़ी है, तो उसकी मांग जो है जीरो भी हो सकती है या बहुत अधिक घट सकती है। कीमत इतनी कम है, उसमें परिवर्तन आया कि हम उसको नोटिस नहीं कर पा रहे हैं, लेकिन मांग जो है अनंत घट जाएगी या कीमत जरा सी बढ़ जाए, कीमत ज़रा सी बढ़ने पर उसकी मांग शून्य हो जाएगी और ज़रा सी कम होने पर, जैसे हज़ार रुपये से नौ सौ निन्यानवे हो जाए तो उसकी मांग जो है अनंत बढ़ जाए। अर्थात very slight change cause infinite change in demand. जैसे कीमत कम होने पर अनंत बढ़ जाए, ज़रा सी कम, और ज़रा सी कीमत बढ़ने पर मांग जीरो हो जाए या बहुत अधिक घट जाए, तो इस स्थिति में हम इसको मांग की लोच E D equal to infinite. तो दूसरा जो हम समझते हैं परफेक्ट इन इलास्टिक, पूर्णतया बेलोचदार। पूर्णतया बेलोचदार का मतलब है जिसमें change in price cause no impact on change in demand, जिसमें कीमत में परिवर्तन का मांग पर कोई परिवर्तन प्रभाव नहीं पड़ता है। क्यू एक्स एक्सिस पर और वाई एक्सिस पर हम ले रहे हैं प्राइस। इसमें हमारा जो मांग वक्र की लोच कर्व होगी वो डी डी हमारा कैसा होगा, पैरेलल टू वाई एक्सिस। इसमें प्राइस पी पर क्वांटिटी क्यू है। इसमें परिवर्तन अगर आ भी रहा है, पी से पी वन कीमत बढ़ रही है, तो भी क्वांटिटी की मांग जो है वो कम नहीं हो रही है। यदि कीमत पी से पी टू भी हो रही है, कम भी हो रही है, तो भी इसकी मांग जो है वो स्थिर है। अर्थात जैसे उदाहरण के लिए इसको हम E D equal to zero क्यों कहते हैं, मान लेते हैं हमारे पास प्राइस ऑफ जो हमारा वो दस रुपये है, मान लेते हैं नमक की जो एक किलो की थैली है वो दस रुपये की आती है, कीमत घट जाती है, पाँच रुपये रह जाती है, तो क्या हम उसका ज़्यादा सेवन करना शुरू कर देंगे? नहीं। तो उसकी मांग जो है कीमत आधी रहने पर भी एक किलो ही हम करेंगे, ना कि उसकी दो या चार किलो अधिक खाना शुरू कर देंगे। अर्थात फिर यदि उसकी कीमत बढ़ भी जाती है, दस रुपये से पंद्रह रुपये हो जाती है या बीस रुपये भी हो जाती है, तो हम इतने भी नहीं है कि हम नमक को उसकी मांग कम कर देंगे कि भाई हम एक किलो अब अफोर्ड नहीं कर पाएंगे, भाई अब आधा किलो से ही गुजारा करेंगे, तो ऐसा भी नहीं है। तो उस कीमत प्रभाव का परिवर्तन का मांग पर कोई प्रभाव नहीं पड़ रहा है, इसलिए इसको E D equal to zero हम कहते हैं। कोई प्रभाव नहीं, कीमत कम हुई तो भी, कीमत बढ़ गई तो भी। तीसरा आता है यूनिटरी इलास्टिक डिमांड, इकाई लोचदार मांग। अर्थात इसमें क्या है कि यदि change in price is equal to change in demand, जितना प्रतिशत परिवर्तन मांग में परिवर्तन आएगा उतना ही उसी के बराबर मांग में परिवर्तन है। कीमत और मांग में दोनों का परिवर्तन जो है वो बराबर रहेगा। इसमें हमारा जो मांग वक्र है वो नॉर्मल रहेगा जैसे होता है। अर्थात अगर हम पी क्यू हमारा स्टार्टिंग पॉइंट है, प्राइस पी पर चेंज क्यू है, तो अगर इसमें कीमत हमारी कम होके पी से पी वन रह जाती है तो मांग क्यू से क्यू वन बढ़े, ये दोनों में परिवर्तन बराबर होगा। ये अगर ये दस परसेंट कीमत कम हुई है तो ये दस परसेंट बढ़ी, मतलब percentage Change in P is equal to percentage change in Q, दोनों बराबर। अगर ये भी दस प्रतिशत है वृद्धि तो ये दस प्रतिशत इसमें कमी, दोनों में बराबर। तो हमारा जो मांग वक्र है वो इस तरह का होगा, इसलिए हम इसको लिखते हैं E D equal to one. ये इन्फिनिट, ये जीरो और ये इक्वल टू वन। अब उसके बाद आता है ग्रेटर देन यूनिटरी डिमांड, इकाई से अधिक। इकाई से अधिक मांग मांग की लोच का मतलब क्या है कि percentage change in demand is greater than percentage change in price. जब कीमत में जितने प्रतिशत परिवर्तन आता है मांग में उससे अधिक प्रतिशत परिवर्तन आया है, वो वो दोनों ही दिशा में हो सकता है, या जितना मांग में परिवर्तन, change in demand is less than change in sorry change in price is less than change in demand. इसको हम मांग वक्र से कैसे समझते हैं, क्यू पी। इसमें जो हमारा मांग वक्र होगा ग्रेटर देन, अर्थात जितना इसमें परिवर्तन आएगा मांग में उससे अधिक परिवर्तन होगा, तो ये मांग वक्र इसकी अपेक्षा अधिक फ्लैटर होगा हमारा। जैसे P और Q हमारा स्टार्टिंग पॉइंट है, कीमत कम हो गई P से P1, मान लेते हैं ये दस प्रतिशत कीमत कम हो गई, लेकिन मांग जो है वो हमारी बीस प्रतिशत बढ़ गई। तो इसका मतलब है E D is greater than one. दस प्रतिशत वृद्धि तो इसमें बीस प्रतिशत कमी, या दस प्रतिशत कमी तो इसमें बीस प्रतिशत वृद्धि। तो इसका जो एरिया है वो इससे प्राइस से क्वांटिटी का ज़्यादा परिवर्तन इसमें आएगा, ऐसी स्थिति में ग्रेटर देन वन। पांचवा जो आता है लेस देन यूनिटरी, इकाई से कम लोचदार मांग, वो कब है? जब जितने प्रतिशत परिवर्तन कीमत में आता है मांग में उससे कम प्रतिशत परिवर्तन आता है। Change in price is less than change in quantity demanded. तो अर्थात इसमें जब हम इसका मांग वक्र बनाते हैं वो हमारा जो है वो इस तरह का बन जाएगा डी डी, अर्थात हमारी अगर स्टार्टिंग पॉइंट हम क्वांटिटी क्यू प्राइस पी, जितना परि, परिवर्तन कीमत में आएगा, मान लेते हैं ये बीस प्रतिशत कीमत घट गई है, पी से पी वन आ गई है, तो मांग में जो वृद्धि है वो केवल दस प्रतिशत हुई, ten percent. Twenty percent decrease in price cause only ten percent increase in demand, अर्थात इस मांग में कम वृद्धि हुई, कीमत में ज़्यादा कमी हुई, तो ये जो परिवर्तन है वो इससे ज़्यादा, इसलिए इसको हम लिखते हैं E D is less than one. तो ये इसकी पांच मुख्य श्रेणियां थी। अब इसको अगर मांग वक्र पे हमने समझना हो कि एक ही मांग वक्र पर अगर हमारा ये मांग वक्र हम मान लें इसमें पांचों श्रेणियों को कैसे देखते हैं, हमारा अगर ये पहले वाला बिंदु हम देखें, इसको हम ए बी करूँ मैं, तो ये वाला जो हिस्सा मांग वक्र का है ये हमारा पूर्णतया बेलोचदार होगा। पी पी वन का इसमें अगर हम इसको इस तरह यहाँ भी देखें तो मा, मात्रा पर कोई प्रभाव नहीं पड़ रहा, चाहे प्राइस पी है बढ़ के चाहे पी वन हो रही है, चाहे घट के पी वन से पी हो रही है। तो ये हमारा हिस्सा इसका जो है वो ई डी इक्वल टू हमारा ज़ीरो होगा। उसके बाद अगर ये वाला हिस्सा हम देखें, इसका मान लेते हैं डी, इसको हम सी डी करें तो सी डी ये क्या बता रहा है कि प्राइस में जो चेंज हो रही है यहाँ से प्राइस में इन्फिनिट कम या ज़्यादा मांग घट बढ़ सकती है, अननोटिसेबल प्राइस चेंज है, वेरी स्लाइट चेंज, ये ज़ीरो भी हो सकती है और कीमत कम होने पर ये इन्फिनिट बढ़ भी सकती है। तो यहाँ पे E D will be equal to infinite. और ये जो बीच वाला हिस्सा हम इसको अगर मान लें यहाँ से यहाँ तक, ये अगर इसको मैं आर एस लिखूँ तो ये हमारा इक्वल टू वन वाला है। जितना प्रतिशत परिवर्तन इसमें आएगा उतना ही प्रतिशत परिवर्तन हमारा मांग में भी आएगा। अगर ये घट जाती है तो उतना ही ये वाले दोनों हिस्से जो है ये और ये बराबर होंगे। तो ये हमारा यहाँ पे E D equal to one, ये वाला E D greater than one और ये वाला हिस्सा बी आर जो है वो E D will be less than one. तो ये हमारे ये पांच जो है वो मांग वक्र में पांचों मांग की लोच को हम इस तरह से देख सकते हैं। इस वीडियो में इतना ही। आगे की जय हिंद, वन्देमातरम।